फ्रेंड्स कैसे हो आप सभी? I hope आप सब लोग बहुत अच्छे हो और बहुत इंजॉय कर रहे हो। सो uh, what आज क्या हो रहा है? वीकेंड स्टार्ट हो गया है सो, आप लोगों के क्या क्या प्लान्स है मुझे बताइएगा। और पता आज मैंने बोलोगे कि टोपा पहन के रखा है। हाँ मेरा स्कार्फ सूख रहा है वरना मुझे गले में ठंडी लगती है ना मैं इसलिए स्कार्फ बांधती हूँ क्योंकि उससे पूरा कवर हो जाता है और ये टोपा में सिर्फ़ कान ही कवर हो पाते हैं। सो, मैंने आज अपने सारी चीज़ें धोने के लिए डाल दी थी। सो, मेरी स्कार्फ वगैरह स्टॉल वगैरह सब सूख रहा है तो मैंने टोपा डाल लिया अपना। कैसा लग रहा है मेरा टोपा आप लोग मुझे कमेंट करके बताइएगा। और आज मैं आप लोग के साथ एक बहुत अच्छी रेसिपी शेयर करने वाली मतलब मैंने उसको टू हाँ टू टाइम ही बनाया है बट ठीक है मुझे थोड़ा बहुत आ, अच्छे से तो नहीं आता बट हाँ मुझे थोड़ा सा आता है। तो मैंने सोचा कि क्यों ना अपनी फैमिली के साथ शेयर करूँ। सो, चलिए अपन कुछ बनाते हैं यानी कि आज हम बनाने जा रहे हैं मोमोज़। तो चलिए मैं आप लोगों को मोमोज़ बनाने की फटाफट वाली ट्रिक बताती हूँ। चलिए जल्दी से। नहीं चलना? <laughs> चलो चलो जल्दी से बताती अब मस्ती नहीं करूँगी अब मैं आप लोगों को सीधे लेके चलती हूँ किचन में। ओके तो जल्दी से इंग्रेडिएंट्स देख लीजिए कैसे क्या क्या बनाना है अपन को मोमोज़ के लिए फिलिंग क्या बनानी है और उसके ऊपर की जो कवरिंग रहती है वो कैसे बनानी है और कैसे स्टीम करना है और कैसे फ्राई करना है वो मैं आप लोगों को बताती हूँ। चलिए। सो फ्रेंड्स हम आ चुके हैं किचन में। अब हम आपको बता देते हैं फिलिंग के लिए इंग्रेडिएंट्स। इसमें मैंने हरी मिर्ची ली है तीन चार शिमला मिर्ची मेरे पास हाफ था तो हाफ ले लिया मैंने दो ओनियन काटे छोटे साइज़ के और गाजर थी गा, एक गाजर काटी है और मैंने पत्ता गोभी लिया है। और मैं इन सब चीज़ों को अच्छे से चॉप कर लूँगी चॉपर की हेल्प से। और ये देखिए सारी चीज़ अच्छे से चॉप हो चुकी है और इसको अच्छे से मिक्स कर लीजिएगा क्योंकि मैंने अलग अलग पीसा है तो मिक्स नहीं थी। तो मैं इनको अच्छे से मिक्स करी। इसके बाद मेरे पास थोड़ा सा हरा धनिया था तो कटा हुआ मैंने हरा धनिया डाल दिया। और देखिए सब्जियों में अपना एक पानी होता है सब्जियों का खुद का, तो मैंने इसमें थोड़ा सा नमक डाल के मैं इसको फिफ्टीन मिनट रेस्ट कराऊंगी जब तक ये क्या है ना कि सब्जियों का अपना एक जो पानी है वो एक्सेस वो निकल जाएगा। और इसको मैंने थोड़ी सी टेस्ट एनहेंस करने के लिए मैंने इसमें काली मिर्च भी डाल दी है। आप लोग डालना चाहें तो डालिए, नहीं डालना चाहते तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, मुझे अच्छा लगता है टेस्ट तो मैंने डाल दिया। और मैं इसको अच्छे से मिक्स कर ली तो इसको मैंने फिफ्टीन मिनट्स के लिए रेस्ट करने के लिए रख दिया जब तक अपन अपना डो तैयार कर लेते हैं। तो चलिए अभी डो बनाने के लिए क्या करना है ना कि अपन को मैं मैंने दो कटोरी मैदा लिया है। आप लोगों को जितने लोगों के लिए बनाना चाहते हैं आप उस हिसाब से ले लीजिएगा। मैंने दो तीन लोगों के लिए बनाने के लिए किया है तो मैंने उस हिसाब से अपना लिया है मैदा। तो मैंने इसमें नमक डाल दिया है और मीठा सोडा डाला और ऑयल डाला और खूब अच्छे से मिक्स कर लिया हाथों की हेल्प से। और आप लोग इसको अच्छे से डो बनाइएगा फ्रेंड्स, ना तो एकदम ज़्यादा कड़क होना चाहिए ना तो एकदम सॉफ्ट होना चाहिए। इसको अच्छे से गूँथिएगा एकदम बिल्कुल लिबरिस बोलना चाहिए जिस चीज़ को कि वैसा हो जाए। तो बस मैंने डो को अच्छे से रेडी कर लिया। मैंने इसको फिफ्टीन मिनट्स के लिए रेस्ट करा दूँगी।
और फिर इसके बाद अपन आ जाते हैं अपने फीलिंग्स के पास। तो देखिए अपने फीलिंग्स में जो अपने नमक डाल के रखा था तो उसने पानी सारी सब्जियों ने अपना छोड़ दिया था। तो मैं पानी को निकाल लेती हूँ और जो अपनी ड्राई अपन को चाहिए फिलिंग वो अपन ड्राई ड्राई निकाल लेते हैं। तो पानी सारा एक्सेस पानी है। देखिए फ्रेंड्स कितना ज़्यादा पानी निकल, क्योंकि अपने नमक डाल के रखा था ना, इसलिए सारी सब्जियों ने पानी छोड़ दिया। तो अपनी देखिए एकदम ड्राई हो चुका है और अपनी फिलिंग रेडी है। अब इसमें लगाना है अपन को तड़का। सो फ्रेंड्स चलिए अपन तड़के की हेल्प कर लेते हैं। अब तड़के की हेल्प नहीं कर ले, तड़के की हेल्प ले लेते हैं स्पेशली सॉरी। देखिए मैंने पैन में ऑयल डाल के अच्छे से गर्म होने रख दिया और इसमें अब मैं डालने जा रही हूँ जिंजर गार्लिक का पेस्ट। आप लोगों को जितना चम्मच जितना जिंजर गार्लिक का पेस्ट पसंद है आप उतना डाल सकते हैं, मतलब कि एकदम ज़्यादा भी नहीं डालना है, एकदम कम भी नहीं डालना है, नॉर्मल मैंने टू टेबल स्पून डाला है। आपको अगर थोड़ा ज़्यादा पसंद है तो आप तीन टेबल स्पून डाल सकते हैं, आपके टेस्ट के अकॉर्डिंग है। मुझे ज़्यादा पसंद तो मैंने ज़्यादा डाल दिया है। और इसका कच्चापन जब तक ख़त्म नहीं हो जाता जब तक अपन इसको अच्छे से चला के फ्राई कर लेंगे, अदरवाइज अगर चलाओगे नहीं ना तो ये लगने लगेगा। तो देखिए फ्रेंड्स अब मैंने फिलिंग में इसको ऐड कर दिया। मैं खूब अच्छे से मिक्स कर लूँगी इसको ताकि कि इस फिलिंग में अच्छे से मिक्स हो जाए ये। और अभी अपन डो के पास चलते हैं। चलिए अब डो अच्छे से कर लिया अपन ने। देखिए मैं इसको फिर से गूँथ रही हूँ बनाने से पहले भी, और छोटी छोटी लोइयाँ जैसे पूरी की लोइयाँ बनाते हैं ना अपन वैसे बना लेंगे और इसको अच्छे से बेल लेंगे। और फ्रेंड्स इसको बेलने के लिए क्या करना है ना, आपको बीच से मोटा रखना है, साइड से पतला रखना है। और ये देखिए जो किनारियाँ है ना उसमें अपन को पानी लगा देना है, क्योंकि अगर पानी आप लगा लोगे ना तो ये अच्छे से जुड़ जाएँगे। अदरवाइज से क्या है ना कि अपन जब फ्राई करेंगे ना इनको तो ये लोग खुल जाएँगी। तो इनको अच्छे से पानी की हेल्प से अपन इसको कर लेंगे। और अभी देखिए मैं इसको एक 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 करके छोटा छोटा सा आ, बना रही हूँ। इसको हम लोग घिड़ी बोलते हैं, आप लोग क्या बोलते हैं मुझे कमेंट करके बताइएगा। तो देखिए ये हमारा मोमोज कितना क्यूट लग रहा है यार, देखो तो सही बनने के बाद कितना क्यूट लग रहा है ना। देखिए चलिए मैं आपको एक और बनाना बताती हूँ कि कैसे बनाती है। देखो मैंने इस पूड़ी को बेल लिया बीच से, फिर मेरी ये पूड़ी मोटी है और साइड से बिल्कुल पतली है, क्योंकि साइड से अपन गिड़ी भी करेंगे ना तो ये लोग ऊपर ऊपर की तरफ ऐसा निकलता है ना तो वो मोटी हो जाती है। तो नॉर्मल अपन को रखना है आपको फिलिंग में। अगर आप लोग चाहें ना तो वो भी ऐड कर सकते हैं। पनीर अगर आप लोग को ऐड करना हो तो आप लोग पनीर ऐड कर सकते हैं। मेरे पास पनीर नहीं था तो मैंने ऐड नहीं किया, अगर मेरे पास होता तो मैं बिल्कुल ऐड करती। फ्रेंड्स आप लोगों को अच्छा लगता तो आप लोग ऐड कर लीजिएगा। और ये देखिए अपना दूसरा मोमो भी बनकर, मोमोज बनकर रेडी है। कितना क्यूट लग रहा है ना, मुझे तो बहुत क्यूट लग रहे थे ये। और सारे मैं ऐसे करके मोमोज सारे रेडी कर लूँगी, क्योंकि मेरे जो जिस बर्तन में मैं रखने वाली हूँ ना, मेरा बर्तन छोटा है तो उसमें मेरे पास सिक्स या फाइव ही रखाएंगे, तो मैं उस हिसाब से सिक्स या फाइव बना लेती हूँ। उसके बाद मैं सेकेंड बैच बनाऊँगी, इसको जब तक स्टीम होने के लिए रख दूँगी। तो मैंने अपना स्टीमर जो है, देखिए मेरे मोमोज़ बन चुके हैं। और मैंने मेरा स्टीमर जो है ना, मतलब कि जिस भगोने में मैं हमेशा बनाती हूँ सारी चीज़ें स्टीम वाली, तो मैं इसी में बनाती हूँ, इसी भगोने में। तो मैं इसमें रख लेती हूँ। अभी इसको पानी अच्छे से गर्म हो जाएगा जब तक।
ये जो मैंने बताई थी ना छोटी सी प्लेट है मेरे पास, मैं इसी में लगा लूँगी ऑयल। अच्छे से ग्रीस करिएगा फ्रेंड, नहीं तो क्या है कि मोमोज सारे चिपक जाएंगे और ये नीचे से टूट जाएंगे तो आपके वेस्ट हो जाएंगे मोमोज। तो प्लीज़ बहुत अच्छे से ऑयल को ग्रीस कीजिएगा। अरे देखिए मेरे मोमोज़ बनकर रेडी थे, जो कि मैं इसमें लगा दी थी। मैंने कहा था ना इसमें सिक्स या फाइव ही आएंगे, तो मेरे सिक्स मोमोज़ इसमें आ गए थे। सो मैंने देखिए मेरा पानी भी यहाँ पे अच्छा सा गर्म हो गया था, तो मैंने इसमें प्लेट ये रख दी है और इनको फिफ्टीन मिनट्स के लिए मैं रख दूँगी। तो फ्रेंड्स अब ये अच्छे से स्टीम हो जाएंगे। और ये देखिए फिफ्टीन मिनट्स बाद का है ये, फिफ्टीन मिनट्स बाद मेरे मोमोज़ कितने अच्छे से हो गए ना, एकदम बिल्कुल स्टीम वाले जो मोमोज़ बनते हैं ना वैसे बन चुके हैं। आप लोग अगर स्टीम वाले मोमोज़ खाना पसंद करते तो आप लोग ऐसे भी खा सकते हैं, टमाटो सॉस की जो चटनी बनाएंगे उसके साथ और मायोनीज़ के साथ, आपको जिसके साथ खाना खा सकते हैं। और फिर मेरे को फ्राइड पसंद है, मैं फ्राइड कर रही हूँ अपने लिए। देखिए फ्रेंड्स मैंने इसमें ऑयल गर्म हो गया था तो सारे मोमोज़ डाल दिए और मेरे पास छोटा सा एक स्पेस बचा था तो मैंने सोचा कि क्यों ना इसको भी कर लूँ मैं फ्राई, तो मैंने उसको भी फ्राई कर लिया। जब तक ये फ्राई हो रहा है जब तक अपन टमाटर की चटनी बना लेती है अपने लिए, यानी कि मोमोज़ के, के साथ जो चटनी होती है वो वाली। तो मैंने टमाटर को अच्छे से धो लिया और ऊपर से कट कर दिया मैंने और इनको अच्छे से उबलने के लिए रख दिया है जब तक मेरे ये मोमोज़ सारे फ्राइड हो चुके थे तो मैंने निकाल लिया। और ये आप लोगों को दिख रहा होगा ना कढ़ाई में थोड़ा सा, हाँ एक मेरा मोमोज़ मुझे ऐसा लग रहा था कि कहीं से खुला रह गया था या क्या हुआ था, तो वो थोड़ा सा क्या ना कि उसकी जो फिलिंग थी वो बाहर आ गई थी, तो उसकी वजह से ऑयल में ऐसा हो गया था। और ये देखिए मेरे यहाँ पर टमाटो हो गए थे और अब मैंने इनको ठंडा होने के बाद रफली चॉप कर लिया। मैं मिक्सर की हेल्प से इनको अच्छे से पीस लूँगी और ये देखिए मेरी पीस चुकी है टमाटो। और अब मैं इनको अच्छे से फ्राई करना है मुझे, मतलब फ्राई नहीं करना, मतलब मुझे चटनी बनानी है तो मैं इसमें जिंजर गार्लिक का पेस्ट डालकर अच्छे से चलाऊंगी। और मैंने इसमें जो प्यूरी पीसी थी वो भी मैंने डाल दी। इसमें नमक और लाल मिर्ची आप लोग डालना चाहें तो डाल सकते हैं, बाकी खड़ी मिर्ची भी मैंने उबाली थी तो मुझे लग रहा था कम तीखी होगी तो मैंने तीखे के हिसाब से और डाल ली थी। और इसमें मैंने फिर सोया सॉस डाल दिया और अच्छे से चला लिया है। और इसमें फिर मैं थोड़ा सा विनेगर डालूँगी। अगर आपके पास विनेगर नहीं है तो आप लोग क्या करिएगा ना कि नींबू भी डाल सकते हो और इसको अच्छे से मिक्स कर लीजिएगा। और इसके बाद थोड़ा सा टेस्ट को बैलेंस करने के लिए मैं इसमें थोड़ी सी शुगर भी ऐड करूँगी। आप लोगों को अच्छी लगती है तो डालिएगा, अदरवाइज़ तो सिर्फ टेस्ट को मेंटेन करती है, उसमें तो ऐसा मीठा नहीं होगा कुछ भी, दो चार ही डालनी, ज़्यादा नहीं डालनी। और फ्रेंड्स आ जाइए मोमोज़ खाने के लिए, रेडी है अपने मोमोज़, कितने क्यूट लग रहे हैं ना। चलो फ्रेंड्स आ जाओ आप लोग भी खाने के लिए।
फ्रेंड्स कैसे हो आप सभी? I hope आप सब लोग बहुत अच्छे हो और बहुत एंजॉय कर रहे हो नए साल को, यानी कि 2021 को। सो, कैसे रहे आपके भाई? दो दिन, दो तीन दिन हो चुके हैं। सो, दो तीन दिन नहीं, टू डेज हुए हैं, ओनली टू डेज। मैं भूल गई थी कि मुझे लगा था कि आज तीन तारीख है, बट आज दो तारीख है। सो, आप लोग क्या कर रहे हो गाइस, मुझे कमेंट करके बताना।
और आज मैं स्पेशली एक छोटा सा वीडियो बना रही हूँ आप लोगों के लिए जिसमें मैंने बनाए हैं मोमोज मोमोज खा के इतना मज़ा आया ना फ्रेंड्स कि पूछो मत कितना ज़्यादा मज़ा आया। और मैंने तो मोमोज खा लिए और टेस्ट भी बहुत अच्छा था। आप लोगों ने खाए कि नहीं खाए? आप लोग नहीं खाए हो तो प्लीज़ जाकर देखो कि मैंने कैसे बनाए मोमोज और टेस्ट करके बताओ कि कैसे थे।